हेलो फ्रेंट कैसे हूँ उमीद काता हम आप सब लोग अच्छे होंगे तो एक और इंट्रेस्टिंग कमपेजन वीडियो में आप लोगों का स्वारत है अलग-अलग ब्रांग के दो पापलर इस स्मार्टफोन एक तरफ मोटो जी फिप्टी फॉर फैब जी और दूसी तरफ रेडबी 12 5G को 14,999 रुपे की प्रैट्स में 8GB की रैम और 256GB इस्टोरेज वाले वीरेड को बाई कर सकती है अगर आप लोग भी परफेक्ट आल रांडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे तो आज की इस कमपेरिजन वीडियो को आप लोगों को पूरा जरू देख की जाना चाहिए तो बिना देरी करें चलिए वीडियो को हम सुरू करते हैं दोने स्मार्टफोन का अगर परफॉमस की बात करी जाए जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के ले उसका प्रोसर काफी इंपोर्टेंट पार्ट होता है एक तरफ मोटो जी दीनियों को ने मिलता है वहीं दोने स्मार्टफोन का अगर अंतितोव स्कोर की बात करी जा है तो उसमें भी इतना ज़्यादा दीनियों की बात करी जात तो एक सिर्फ नाइंटी हर्टेर रीफ्रेसेट का सपोर्ट देखने के मिल जाता है वह दूसरी ट्रक कम प्राइस होने के बावजूद भी प्राइस के लिए या फिर गेमिंग के अच्छे एक्स विनस के लिए डिस्प्ले में 120 हर्टेर रीफ्रेसेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है प्राइमरी केमरा मिलता है जिसका अपरचर F1.8 अपरचर देखने को मिल जाता है बाकी के दूसरा कैमरा 8 मेगा फिक्सल का मिल जाता है विट एलीडी फ्लैसे लैट के साथ और कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है वैं दूसरी तरब डेडमी 12 फैपजी के भी में dual rear camera setup देखने को मिल जाते है 50 Megapixel का mean primary camera मिलता है जिसका aperture f1.8 aperture देखने को मिल जाता है बाकी का दूसरा camera 2 Megapixel का मिल जाता है with LED flash LED के साथ पर camera में OIS का support देखने को नहीं मिलता है selfie camera का अगर बात करी जाए तो compress होने के बहुत भी खास का selfie के मामले में clear विना निकल के आता है Moto का G54 5G को कि Moto G54 5G में 16 Megapixel का selfie camera देखने को मिल जाता है जिसका aperture f2.4 aperture देखने को मिल जाता है तो Redmi 12 5G का एक बहुत बड़ा minus point है इसका selfie camera दोने smartphone का अगर video recording feature की बात करी जाता तो Moto G54 5G में dual video record करने का option देखने को मिल जाता है जब पि ज्यादा प्रैस होने के बहुत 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 करने का option देखने को नहीं मिलता audio feature के अगर बात करी जाता है तो Moto G54 5G में Dolby Atmos देखने को मिल जाता है जब कि Redmi 12 5G में Dolby Atmos देखने को नहीं मिलता है बैटरी segment की अगर बात करी जाता है तो तम प्रैस होने के बहुत भी खास कर बैटरी backup के मामलें बैटर हो जाता है Moto G54 5G को की Moto G54 5G 6000 MbH की एक बड़ी बैटरी मिल जाती 30W की टर्बो-फास चार्जिंग के साथ USB tap support का सपोर्ट देखने को मिल जाता है तो अब बात करीज़ें कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है Moto G54 5G का प्राइस 1000 रुपीस कम है फिर भी यह स्मार्टफोन हर मामले में Redmi 12 5G से बेटार हो जाता है तो अगर आप लोग भी 15,000 रुपीस से कम की प्राइस है परफेक्ट आल रांडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे तो मैं आप लोगों को रिक्मेंट करता हूँ कि आप लोग 1,000 रुपीस कम खाच करके Moto G54 5G को ही बाई करें